वेलकम बहुत बहुत स्वागत है आपका sarkari syllabus यूट्यूब चैनल पर। और अभी हम बात करेंगे, देखिए एक जनरल जानकारी है, जनरल नॉलेज की चीज़ है और हो सकता है आपको इसका कभी कभी जो है ना लाभ भी मिल जाए। देखिए जनरल जो ज़िंदगी है, एक आम इंसान की जो ज़िंदगी है, कभी न कभी पुलिस वगैरह से साबता पड़ता रहता है। आपका कभी कुछ हो जाता है, कुछ चोरी या कुछ भी, तो आपको जो है ना कंप्लेन देनी पड़ती है, चीज़ें होती रहती हैं, मतलब थोड़ा ना थोड़ा वास्ता बना रहता है एक आम आदमी का भी पुलिस से। तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा पुलिस का जो आदमी है उसका क्या काम रहता है, क्या उसके पास पावर्स है। तो जो सबसे बड़ा अधिकारी होता है पुलिस में किसी भी राज्य में, वो होता है, देखिए आगे हम आपको जो है ना सस्पेंस में ना रखते हुए बताते हैं, थ्री स्टार उसकी रैंक होती है और डीजीपी उसका पद होता है, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। किसी भी राज्य में इससे बड़ा कोई पुलिस अधिकारी नहीं होता। हालांकि इसके बाद भी जो है ना प्रमोशन आपको मिल के जो है ना बनते हैं, आप जो है ना डायरेक्टर वगैरह बनते हैं जाके इंटेलिजेंस ब्यूरो वगैरह के, लेकिन वो फिर एजेंसियों में चले जाते हैं। किसी राज्य के अगर पुलिस अधिकारी की बात करें तो डीजीपी से बड़ा नहीं होता है, ठीक है। तो देखिए डीजीपी जो होता है इसको थ्री स्टार रैंक भी बोलते हैं। इसके आपने देखा होगा व्हीकल जो होता है, इनकी जो गाड़ी होती है उसमें आगे जो है ना तीन स्टार लगे होते हैं, ऊपर ये झंडा जो आपको दिख रहा है उसमें भी तीन स्टार बने होते हैं। तो इस तरह का आपका झंडा और ये आगे गाड़ी पर तीन स्टार होते हैं और रैंक होती है इनकी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, ठीक है। ये करीब जो है ना 25 से 30 25 साल की नौकरी के बाद में जो एक आईपीएस भर्ती होता है, ये सिर्फ आईपीएस को ही मिलती है। स्टेट पुलिस जो होती है वो नहीं पहुंच पाती, प्रमोशन नहीं होते, वो तो जो है ना डीएसपी तक रह जाते हैं और जो है ना एसपी तक चले जाते हैं और जो मेहनत करते हैं। लेकिन ये जो होते हैं आईपीएस, ये अपना प्रमोशन पाके करीब 25 साल में अगर सब कुछ इनका जो है ना रैंक वगैरह आती रही, टाइम टू टाइम पे इन्होंने अच्छा काम किया, प्रमोशन मिलते रहे, तो ये जो है ना डीजीपी तक पहुंच जाते हैं और सिर्फ आईपीएस ही पहुंच पाते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये छोटी सी बात आपको पता चल गई होगी। अगर कुछ और जानना पूछना चाहते हो तो हमें कमेंट कर सकते हो। फिलहाल इस छोटे से वीडियो में इतना ही, हम आपसे मिलते हैं अत्यंत जल्द किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।